बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। तो हिमाचल की सियासी हलचल से जुड़ी बड़ी खबर, कांग्रेस ने हिमाचल के लिए नियुक्त किए ऑब्जर्वर। हरियाणा के पूर्व सी एम भूपेंद्र हुड्डा ऑब्जर्वर नियुक्त हुए हैं। कर्नाटक के डिप्टी सी एम डी के शिवकुमार भी ऑब्जर्वर नियुक्त हुए हैं। आज शिमला पहुंचेंगे पूर्व सी एम हुड्डा और डिप्टी सी एम डी के कुमार। कांग्रेस के कई विधायकों ने राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग की है, उसे लेकर ये ऑब्जर्वर नियुक्त किए गए हैं। तो ये बड़ी और अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे Haryana News के विशेष संवाददाता रवि कालीरमन हमारे साथ जुड़ गए हैं। रवि, एक तरह से देखा जाए तो क्रॉस वोटिंग देखने को मिली राज्यसभा चुनाव में, अब ऑब्जर्वर कांग्रेस की तरफ से बनाए गए। पूरी जानकारी, आज हुड्डा शिमला पहुंचेंगे।
बिल्कुल राजवी, देखिए हिमाचल से जुड़ी सियासी हलचल से बड़ी खबर है और हरियाणा के पूर्व सी एम भूपेंद्र सिंह हुड्डा और डी के शिव कुमार को हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस ने ऑब्जर्वर जो है वो नियुक्त किया है। हुड्डा और डी के आज शिमला पहुंचेंगे। नेता विपक्ष जयराम ठाकुर और बी जे पी विधायक दल के साथ आज सुबह राज्यपाल से मिलने का समय मांगा है। कांग्रेस के कई विधायकों ने राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग की है और तीन निर्दलीय विधायकों ने भी बी जे पी उम्मीदवार का समर्थन किया है। इस घटनाक्रम के बाद हिमाचल में कांग्रेस की सुक्खू सरकार पर संकट आ चुका है, तो उसके चलते कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा और डी के शिवकुमार को ऑब्जर्वर जो है वो नियुक्त किया गया है।
हम्म
कांग्रेस के छह एम एल ए और तीन निर्दलीय विधायक जो हैं वो कहीं ना कहीं वोटिंग के बाद से ही हरियाणा में प्रवास कर रहे हैं, यानी कि हरियाणा रुके हुए हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं संकट जो है सुक्खू सरकार पर, कांग्रेस सरकार पर आ गया है और जिसके चलते कहीं ना कहीं तमाम जो नेता हैं उनको ऑब्जर्वर जो है वो नियुक्त किया गया है। अब देखना होगा कि हिमाचल की सियासत में किस प्रकार से तमाम चीजें आगे बढ़ती हैं, क्योंकि अगर नंबर्स की बात की जाए तो कांग्रेस के चालीस विधायक जो हैं वो इस वक्त सदन में है और कहीं ना कहीं इसके साथ साथ बी जे पी के पच्चीस मेंबर्स जो हैं वो सदन में हैं। तीन अन्य जो है निर्दलीय सांसद जो हैं वो कहीं ना कहीं सदन में मौजूद हैं। और कहीं ना कहीं बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो कहीं ना कहीं राज्यपाल से मिलने के लिए उन्होंने समय मांगा है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि कांग्रेस की जो सुक्खू सरकार है, कांग्रेस सरकार जो है वो उसको उसका फ्लोर टेस्ट कराने की मांग जो है वो की जा सकती है, क्योंकि नंबर्स के हिसाब से पैंतीस विधायक जो हैं वो कांग्रेस के पास होने चाहिए और ऐसे में कहीं ना कहीं संकट जो है वो सरकार पर आ गया है। अगर ये तमाम जो विधायक पाला बदलते हैं या कुछ और करते हैं तो कहीं ना कहीं फ्लोर टेस्ट कराने की मांग जो है हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री की तरफ से, नेता प्रतिपक्ष की तरफ से की जा सकती है।
जी
जी
चलिए, अब रवि यहाँ पर एक एक चीज और है कि अगर विधायक बागी हो जाते हैं, ऑब्जर्वर तो नियुक्त किए गए हैं, वो बाकी विधायकों को मना नहीं पाते हैं, या फिर ऐसी स्थिति आती है कि ये वाकई दल बदल ले जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की है, तो क्या सुक्खू सरकार पर भी खतरा है कहीं ना कहीं?
बिल्कुल, देखिए उसी के चलते ये ऑब्जर्वर्स जो है वो नियुक्त किए गए हैं, क्योंकि बहुमत के लिए पैंतीस विधायकों का होना जरूरी है।
हाँ,
तो ऐसे में कहीं ना कहीं चालीस में से छह विधायक अगर कांग्रेस के छिटक जाते हैं तो चौंतीस बचते हैं। तो चौंतीस विधायकों के साथ जैसे ही चौंतीस विधायक कांग्रेस के पास होते हैं तो कहीं ना कहीं फ्लोर टेस्ट कराने की मांग जो है भारतीय जनता पार्टी के तमाम जो नेता हैं वो कर सकते हैं। राज्यपाल से भी मिलने का उनकी तरफ से समय मांगा गया है। तो देखना होगा कि हिमाचल की सियासत किस प्रकार से अब आगे बढ़ती है, क्या कुछ अपने जो बागी विधायक है उनको मनाने में कांग्रेस के लीडर्स काम करेंगे और किस प्रकार से उनको मनाया जाएगा, ये देखने वाली बात होगी।
जी
अगर कांग्रेस के विधायक नहीं मानते तो कहीं ना कहीं सुक्खू सरकार पर संकट के बादल जो है वो गहरा सकते हैं। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी और बातचीत के लिए।